हेलो बच्चों, मैं हूं आपकी हिंदी टीचर Anju Madam और मेरे क्लास में आप सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, हम लोग भीष्म साहनी द्वारा रचित एक कहानी जिसका शीर्षक है चीफ की दावत के सारांश को पहले पढ़ चुका है और सारांश से संबंधित वीडियो का लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है। जिन बच्चों ने चीफ की दावत कहानी के सारांश वाले वीडियो को नहीं देखा है, वे लिंक को क्लिक करके पूरे वीडियो को अच्छी तरह से देख सकते हैं। आज मैं चीफ की दावत कहानी की प्रासंगिकता या उद्देश्य को लेकर आपके समक्ष उपस्थित हूँ। आज का विषय बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अधिकांश प्रश्न जो हैं इसी विषय से पूछे जाते हैं। अधिकांश प्रश्न इस विषय से संबंधित होते हैं। तो आज का वीडियो आप सभी बच्चों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, तो खूब ध्यान से सुनिए, क्योंकि मैंने हमेशा की तरह आप लोगों की सहूलियत के लिए, आप लोगों को समझ में आए इसीलिए हर बात को लिखकर प्रस्तुत कर रही हूँ। तो मैं सबसे पहले इसे पढ़ती हूँ और पढ़ करके इसे आपको समझाती चलूँगी। तो चीफ की दावत कहानी में भीष्म साहनी जी ने आधुनिक समाज के बनावटीपन, खोखले आदर्श को दर्शाया है। इसके साथ ही साथ एक माँ के दर्द को भी उभारा है। तो चलिए देखते हैं। चीफ की दावत भीष्म साहनी भाग दो, प्रासंगिकता या उद्देश्य। प्रगतिशील लेखक भीष्म साहनी द्वारा लिखित कहानी चीफ की दावत एक ऐसी कहानी है जिसमें उन्होंने मध्यवर्गीय समाज के खोखलेपन, बनावटीपन को दर्शाया है। आधुनिक समाज की यह सबसे बड़ी विडम्बना है कि नौकरी में तरक्की, पदोन्नति के लिए अपने बड़े अफसर की खुशामद करना, अपने घर दावत पर बुलाना, उसे खुश करने के लिए भेंट उपहार आदि देना, ऐसी तुच्छ मनोवृत्ति पर लेखक भीष्म साहनी ने करारा व्यंग किया है। तो भीष्म साहनी जी एक प्रगतिशील लेखक हैं। इन्होंने अपनी कहानी चीफ की दावत में समाज के बनावटीपन, उसके खोखले आदर्श को दिखलाया है। इसके साथ ही साथ उन्होंने यह भी बतलाया है कि आज का समाज खोखले आदर्श पर जी रहा है, दिखावे पर जी रहा है। नौकरी में प्रमोशन पाने के लिए, यानी नौकरी की पदोन्नति के लिए आजकल लोग क्या करते हैं, अपने अफसरों को अपने घर पर दावत पर बुलाते हैं, उन्हें अच्छे अच्छे भेंट देते हैं, यानी उन्हें हर तरह से खुश करने की एक कोशिश की जाती है ताकि उसका प्रमोशन हो जाए। तो इस पर उन्होंने एक करारा व्यंग किया है कि आज के समय में लोग अपनी प्रतिभा से उन्नति नहीं कर रहे हैं, लोग अपनी प्रतिभा से प्रमोशन नहीं पा रहे हैं, बल्कि कैसे प्रमोशन पा रहे हैं? खुशामद करके। जो व्यक्ति जितना खुशामद करता है उसका प्रमोशन उतना ही होता है। आज के समाज में ऐसा ही हम लोग देख रहे हैं। चीफ की दावत एक ऐसी कहानी है जिसमें स्वार्थी बेटे को अपनी विधवा माँ का त्याग बलिदान सिर्फ फर्ज ही नजर आता है। कहानीकार ने सामनाथ के माध्यम से युवा पीढ़ी पर करारा व्यंग किया है। आज के दौर में शिक्षित युवा वर्ग अपने ही माता पिता को बोझ समझते हैं और उनको परित्याग करने में जरा भी संकोच नहीं करते हैं। तो इस कहानी में, यानी चीफ की दावत कहानी में, भीष्म साहनी जी ने आज के युवा पीढ़ी की स्वार्थी मनोवृत्ति को भी दर्शाया है। आज के समय में माता पिता अपने बच्चों के लिए जो कुछ भी कर रहे हैं, जो कुछ भी त्याग करते हैं, जो भी बलिदान करते हैं, बच्चे उस त्याग और बलिदान को समझते नहीं हैं। वे यह समझते हैं ये तो माता पिता का कर्तव्य है, इन्हें तो करना ही होगा, यह समझते हैं। उन्हें अपने माता पिता के कष्ट दर्द का एहसास भी नहीं होता है। यही कारण है कि वे माता पिता को बोझ समझते हैं और उनका परित्याग करने में जरा भी संकोच नहीं करते हैं। अपने बच्चों को योग्य बनाने के लिए माता पिता अपना सर्वस्व न्योछावर कर देते हैं। उनका पूरा जीवन अपने बच्चों की खुशी के लिए बलिदान हो जाता है। अपनी तरक्की के लिए, अपनी पदोन्नति के लिए सामनाथ अपनी माँ को अकेलेपन का शिकार बना देता है, अपनी माँ को एक समान बना देता है। यहाँ पर भीष्म साहनी ने बतलाया है कि जो माता पिता अपने बच्चों के लिए अपना बलिदान देते हैं, अपना त्याग करते हैं, ऐसे माता पिता को बच्चे जो हैं एक सामान की तरह समझते हैं। जैसे घर में अन्य सामान है, ठीक माता पिता भी उसके लिए एक सामान की तरह है और वे माता पिता अकेलेपन का शिकार हो रहे हैं। आज चीफ की दावत कहानी में लेखक ने दिखाया है कि सामनाथ पुरानी पीढ़ी के त्याग के प्रति कृतज्ञ है, यानी माता पिता ने उनके लिए जो त्याग किया है उसके लिए सामनाथ के मन में जरा भी कृतज्ञता का भाव नहीं है, जरा भी माता पिता के प्रति सहानुभूति नहीं है, बल्कि क्या है, वो कृतज्ञ है। उसकी माँ ने अपने जेवर बेचकर उसे पढ़ाया, उसे काबिल बनाया, परंतु इसके उल्लेख मात्र से वह क्रोधित हो जाता है, तिलमिला जाता है। वह कहता है जितना दिया था उससे दुगुना ले लेना।
कहानीकार ने बतलाया है कि सामनाथ की पढ़ाई के लिए उसकी माँ ने अपने गहने बेच दिए। गहने बेचकर उसने अपने बच्चे को पढ़ाया, यानी सामनाथ को पढ़ाया। लेकिन एक बार जब कभी गहने का उल्लेख होता है तो जब उसकी माँ ये बात बतलाती है कि उसकी पढ़ाई में सारे गहने बिक गए हैं, तो इस सत्य को सुनकर उसके मन में अपनी माँ के लिए जरा भी सहानुभूति नहीं आती है, बल्कि उल्टा वह क्रोधित होता है और तिलमिला जाता है और क्या कहता है कि तुमने जितना दिया है उससे तुम दुगुना ले लेना। लेकिन माँ के प्रति जरा भी प्रेम भाव नहीं दिखलाता है। माँ के बलिदान निस्वार्थ प्रेम को चंद रुपयों से तौलता है। आधुनिक समय में भी युवा अपने माता पिता के बलिदान को भूल जाते हैं। उनके मन से उन माता पिता के लिए सम्मान खो गया है जिसने उसे अपने पैरों पर खड़े होने योग्य बनाया। यह आज के समय की सबसे बड़ी त्रासदी है। तो आज के समय में युवा पीढ़ी जो है वो माता पिता के प्रेम को, माता पिता के त्याग को पैसों से तोलते हैं। वे माता पिता के त्याग को महत्व नहीं देते हैं। उन्हें लगता है कि ये तो उनका फ़र्ज़ ही था, ये तो उन्हें करना ही था। अपने त्याग और बलिदान से माता पिता अपने बच्चों को अपने पैरों पर खड़ा होना सिखाते हैं, जिम्मेदार बनाते हैं। लेकिन वही बच्चा, वही पुत्र अपने माता पिता को भूल जाता है, उसके त्याग को भुला देता है। इस कहानी में देखते हैं कि माँ सामनाथ से डरी रहती है। घर में मेहमान के आने से पहले अपनी सहेली के घर जाना चाहती है, पर वह मना कर देता है। वह बेटे की मर्जी का पालन करती है। कहानीकार ने ये भी दिखलाया है कि आज के समय में जो माता पिता अपने बच्चों को इतना प्रेम, इतने सहानुभूति, इतने त्याग और बलिदान से बड़ा करते हैं, वही बच्चा जब बड़ा होता है तो उसके भय से माँ भयभीत होती है, यानी अपने मर्जी से भी कुछ नहीं कर सकती है। जैसा कि इस कहानी में भी देखते हैं कि जब घर में चीफ साहब आने वाले हैं तो माँ चाहती है कि वह अपने सहेली के घर चले जाए, लेकिन उसका पुत्र जो सामनाथ यह नहीं चाहता है कि माँ कहीं और जाए। और सामनाथ की माँ अपने बेटे की मर्जी के खिलाफ कहीं जा भी नहीं पाती है। यह कैसी विडम्बना है कि जिस माता पिता ने अपने बच्चों को पढ़ाया लिखाया, वे ही अपना माता पिता का परिचय सबके समक्ष देने में शर्मिंदगी महसूस करते हैं। सामनाथ ने ऐसा किया। और ये बहुत बड़ी विडम्बना है कि जो माता पिता अपना खून जलाकर अपने त्याग से, बलिदान से अपने बच्चे को बड़ा करते हैं, वही बच्चा जब बड़ा होता है, अपने पैरों पर खड़ा होता है, तो अपने माता पिता का परिचय कराने में अपमानित महसूस करता है, उसे शर्म महसूस होती है। और इस कहानी में सामनाथ ने ऐसा ही किया है। क्या किया है देखिए।
उसकी माँ गांव की रहने वाली अनपढ़ है, इसलिए वह चाहता है कि उसकी माँ अंग्रेज अफसर के सामने ना आए। ऐसा करके वे अपनी माँ के हृदय पर जो कुठराघात करते हैं, इसका उन्हें जरा भी एहसास नहीं है। तो सामनाथ क्या करता है देखिए, सामनाथ जानता है कि उसकी माँ अनपढ़ है, गांव की रहने वाली है, इसलिए वो चाहता है कि उसकी माँ चीफ साहब के सामने ना आए और उसे अकेले में रहने के लिए बाध्य करता है। और ऐसा करके वह माँ के हृदय में जो आघात पहुँचाया, इसका उसे जरा भी एहसास नहीं है। पर संयोग है कि अंग्रेज अफसर माँ से मिलकर बहुत खुश होता है, लेकिन जब अंग्रेज अफसर सामनाथ की माँ से मिलते हैं तो वो बहुत खुश होते हैं। माँ के हाथ की दस्तकारी फुलकारी उसे बहुत पसंद आती है। यहाँ पर भी सामनाथ माँ की असमर्थता जानते हुए भी सिर्फ अपने मतलब की पूर्ति के लिए अंग्रेज चीफ को नई फुलकारी बनाकर देने का वादा किया, क्योंकि वह सोचता है कि यदि चीफ खुश होंगे तभी तो उसकी तरक्की होगी। तो चीफ साहब सामनाथ की माँ से मिलकर बहुत खुश होते हैं, उसके हाथ की दस्तकारी यानी जो फुलकारी का काम था उसे भी देखकर बहुत खुश होते हैं। और सामनाथ जान रहा है कि उसकी माँ ऐसी दस्तकारी का कार्य करने में अब असमर्थ है, क्योंकि अब उसकी आंखें कमज़ोर पड़ गई है। फिर भी वह चीफ साहब को यह वादा करता है कि उसकी माँ उसे एक नया फुलकारी बनाकर देगी, क्योंकि वो जानता है कि अगर चीफ साहब खुश होंगे तभी तो उसकी तरक्की होती है। माँ के तकलीफ़ से उसे कोई भी मतलब नहीं है, माँ के कष्ट से उसका कोई सरोकार नहीं है, वह इतना स्वार्थी है। सबसे मुख्य बात यह है कि सामनाथ जिस माँ को अपनी तरक्की में बाधक समझ रहा था, उसी माँ ने उसे तरक्की दिलाई। आज के शिक्षित युवा भी सामनाथ की तरह स्वार्थी अवसरवादी होते जा रहे हैं। तो भीष्म साहनी जी ने इस कहानी में जो एक बहुत बड़ी बात बतलाई है कि सामनाथ जिस अनपढ़ गंवार माँ को सोचता था कि उसे देखकर उसकी, उसके जो चीफ साहब हैं वो पता नहीं क्या सोचेंगे और मेरी तरक्की नहीं होगी, लेकिन होता है उल्टा। सामनाथ अपनी माँ को तरक्की में बाधक समझता था, लेकिन होता क्या है, उसकी माँ से ही चीफ साहब मिलकर खूब खुश होते हैं, यानी उसकी तरक्की उसकी माँ के कारण ही होगी, ये स्पष्ट है। जब माँ हरिद्वार जाकर वहीं बाकी जीवन व्यतीत करने की इच्छा व्यक्त करती है तो सामनाथ अपनी बदनामी के साथ साथ स्वार्थ पूर्ति के लिए माँ को यह कहकर जाने से रोकता है कि मेरी पदोन्नति के लिए तुम चीफ साहब को अपने हाथों से फुलकारी बनाकर नहीं दोगी। अब देखिए सामनाथ का स्वार्थ। जब माँ कहती है कि वह बाकी का जीवन हरिद्वार जाकर बिताना चाहती है तो सामनाथ यह कहता है कि अगर उसकी माँ उसे छोड़कर हरिद्वार चली जाएगी तो लोगों से उसे, समाज से उसे बदनामी मिलेगी। इसके साथ ही साथ वह यह भी कहता है कि अगर माँ अपने हाथों से फुलकारी बनाकर चीफ साहब को नहीं देगी तो उसकी पदोन्नति कैसे होगी, उसे प्रमोशन कैसे मिलेगा, इसलिए वो माँ को हरिद्वार जाने से रोकता है।
यह सुनकर यह सुनकर बेबस माँ हरिद्वार जाने का निर्णय त्याग बेटे की तरक्की की बात को सुनकर धुंधली आँखों से फुलकारी बनाने को तैयार हो जाती है। और देखिए, माँ की आँखें धुंधली हो चुकी है, माँ को दिखाई नहीं देता है। फिर भी माँ जब यह सुनती है कि फुलकारी देने से या फुलकारी को पाकर चीफ साहब जब खुश होंगे तो उसके बेटे का प्रमोशन भी होगा। यह सुनकर उसकी माँ जो है बहुत खुश होती है और हर हाल में फुलकारी बनाने का निश्चय करती है। पश्चिमी सभ्यता के रंग में रंगा वह अपनी माँ को काम करने के लिए मजबूर करता है। यह कहानी आज के वर्तमान समय में उतनी ही प्रासंगिक है जितना पहले थी। इस कहानी में भीष्म साहनी जी ने जिस बात को उपस्थित किया है वह है पश्चिमी सभ्यता में रंग में रंगा हुआ आज का समाज, जो बहुत ही स्वार्थी है और अपने स्वार्थ की पूर्ति के लिए वह अपनी माँ को भी काम करने के लिए बाध्य कर सकता है। इसके साथ ही साथ यह कहानी जिस समय लिखी गई थी उस समय जितनी प्रासंगिक थी, आज के समय में उतनी ही प्रासंगिक है। सभ्यता के रंग में रंगे युवा पीढ़ी पर करारा व्यंग करती है। यह पीढ़ी अपनी झूठी शान की खातिर अपने बुजुर्गों के हृदय पर कुठराघात करती है। जो माता पिता अपने बच्चों का हित सब समय सोचते हैं, अपना सर्वस्व लुटाकर बच्चे की सफलता का राह प्रशस्त करते हैं, उन्हें ही ये युवा पीढ़ी बाधक समझती है। इसके साथ ही साथ भीष्म साहनी जी ने यह भी बतलाया है कि पश्चिमी सभ्यता के रंग में रंगा हुआ आज का जो युवा पीढ़ी है वो माता पिता के त्याग और बलिदान को समझता नहीं है। जो माता पिता अपने त्याग से, बलिदान से अपने बच्चों के उन्नति का मार्ग प्रशस्त करते हैं, उन्हें जीवन में आगे बढ़ना सिखाते हैं, वे बच्चे ही अपने माता पिता को बाधक समझते हैं, उसे कटुक्ति कहने में जरा भी हिचकिचाते नहीं हैं। भीष्म साहनी ने इस कहानी में युवा पीढ़ी के हृदय से माता पिता के प्रति घटती जिम्मेदारियों का चित्र उपस्थित किया है। तो इस कहानी में भीष्म साहनी जी ने आज के युवा पीढ़ी के मन में अपने माता पिता के प्रति जो जिम्मेदारी की भावना होनी चाहिए, वो जो दिन प्रतिदिन घटती जा रही है, उसे प्रस्तुत किया है। उन्होंने युवा पीढ़ी को यह एहसास दिलाने का प्रयास किया है कि हमें रिश्तों की अहमियत को हमेशा याद रखना चाहिए। तो भीष्म साहनी जी ने इस कहानी में यह बतलाने की कोशिश की है, यह प्रयास किया है कि आज के युवा पीढ़ी को अपने रिश्तों की अहमियत को समझना चाहिए कि रिश्ते को कैसे निभाना है, इन सारी बातों को समझना चाहिए, महसूस करना चाहिए। आधुनिक समय में मानवीय मूल्यों का जो विघटन हो रहा है, पारिवारिक मूल्यों के प्रति अनास्था भाव दिख रही है, सबका चित्रण साहनी जी ने आधुनिक युग के संदर्भ में किया है। यानी मानवीय मूल्यों का विघटन, पारिवारिक मूल्यों के प्रति जो अनास्था, ये जो हम आज देख रहे हैं, इन सब का चित्रण भीष्म साहनी जी ने अपने इस कहानी चीफ की दावत में किया है, जो आज के समय में यानी वर्तमान समय में अत्यंत प्रासंगिक है।
तो उम्मीद करती हूँ कि चीफ की दावत कहानी का उद्देश्य या प्रासंगिकता को मैंने जिस तरह से समझाया है, वह आपको भलीभांति समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक करें, सभी पढ़ने वाले विद्यार्थियों में इसे शेयर तो अवश्य करें। जो बच्चे चैनल पर नए हैं, वे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन उन्हें समय समय पर मिलता रहे। तब तक पढ़ते रहिए, जीवन में आगे बढ़ते रहिए। मेरी शुभकामनाएँ आप सभी बच्चों के साथ है। धन्यवाद।